Hello everyone, AcademicMathematics पे आप सभी लोगों का स्वागत है। ICSE बोर्ड का अभी तक हम लोग ये चैप्टर पढ़ रहे हैं 17 ट्रिग्नोमेट्रिकल, Trigonometric Ratios, ठीक है। तो उसका अभी तक 17.1 एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर थर्ड सॉल्व कर लिया है। अभी चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है from a given figure, question number 4 का ए पार्ट है। From a given diagram, from a given figure find the value of, ये एक डायग्राम दे दिया गया हमको जिसमें हमको ये वैल्यूज़ फाइंड करने हैं, ठीक है। पहला क्वेश्चन है इसका two sine y minus cos y, second है two sine x minus cos x, clear. Third है one minus sine x plus cos y, fourth है two cos x minus three sine y plus four tan x. इनके वैल्यूज़ हमको फाइंड करने। अब एक चीज़ देखो, यहाँ पे एक हमारा डायग्राम बना हुआ right angle triangle A B C, ठीक है, और उसके अंदर एक ये right angle triangle B D C बना हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये right angle triangle B C D, इससे हम इसका हाइपोटेन्यूज फाइंड करेंगे। हमको पता है कि राइट एंगल ट्रायंगल में जिस एंगल पे 90 डिग्री बनता वो उसमें से एक साइड उसका हाइपोटे सॉरी एक साइड उसका परपेंडिकुलर होता है और दूसरा बेस होता है, ठीक है। तो सबसे पहले in triangle B D C, right angle triangle B D C, ठीक है, इसमें by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, ठीक है, यहाँ से हम कह सकते हैं B C square, B C square is equal to B D square plus D C square, clear. B C square हमको फाइंड करना है, बी डी कितना गिवन है, nine square plus twelve square, ठीक है। ये हो जाएगा B C square is equal to nine square eighty one plus one forty four twelve square. यहाँ से B C is equal to B C square is equal to four one five हो जाएगा, एट एट फोर ट्वेल्व का टू हो जाएगा और वन वन टू, ठीक है। यहाँ से हम कह सकते हैं B C is equal to root of two twenty five और बी सी का वैल्यू यहाँ से आ जाएगा 15, जो 225 है उसका स्क्वायर रूट कितना आ जाएगा 15। हमको यहाँ से बी सी साइड मिल गया 15, ठीक है। आगे चलते हैं, अब दूसरे राइट एंगल ट्रायंगल पे आ जाते हैं।
अब देखो हमारे पास right angle triangle B A B C है जिसके ये एक साइड हो गया। अब देखो यहाँ पे एंगल बी पे राइट एंगल बन रहा है, इट मीन्स कि जो बी सी साइड है ये हमारा परपेंडिकुलर हो सकता है और ए बी बेस हो सकता है। दैट मीन्स ए सी जो होगा ये हमारा हाइपोटेन्यूज होगा, ठीक है। तो in triangle A B C फिर से वही बाय पाइथागोरस थ्योरम, क्लियर। अब perpendicular square that means A C square is equal to A B square plus B C square. हमें ए बी फाइंड करना है तो ये हो जाएगा ए सी स्क्वायर, वैल्यू रखते हैं, ए सी हमारा कितना है 25, ये हो जाएगा 25 square is equal to A B find करना, एज इट इज़ पड़ा रहने देंगे, बी सी है 15 स्क्वायर, क्लियर। आगे आ जाते हैं तो ये हो जाएगा हमारा 225 का स्क्वायर होता है 625 is equal to A B square plus 225, ठीक है। ए बी स्क्वायर फाइंड करेंगे, ये हो जाएगा 625 माइनस 225, तो यहाँ से A B square is equal to 400, that means A B is equal to root of 400, 400 का स्क्वायर रूट क्या होता है 20, क्लियर। तो ए बी हमारा कितना आ गया 20 आ गया। अब हम क्या करते हैं, इसको इरेज कर देते हैं। अब हमारे पास सारी साइड्स आ गए हैं तो हम इसको इरेज कर देते हैं, जिसको नोट करना है वो नोट कर सकता है। अब हम क्या करेंगे, पहले सभी वैल्यूज़ को नोट कर लेंगे या सभी वैल्यूज़ फाइंड कर लेंगे, साइन कॉस जो भी हमें ज़रूरत है उनके अलग-अलग पहले फाइंड कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें साइन वाई का, डायरेक्टली भी फाइंड करके लिखा जा सकता है, जैसे मैं बात करूं टू साइन वाई, वही कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, two sine y minus cos y, angle y कह रहा है, दैट मीन्स हमको बी सी डी ये राइट एंगल ट्रायंगल लेना है, ठीक है। तो हमें ये पता है कि जो, जो एंगल पे मीन्स कि जहाँ पे जो दो साइड्स हमारे एंगल बना, बना रहे हैं वाई, उसमें से एक साइड हमारा बेस हो जाएगा और दूसरा हाइपोटेन्यूज हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम लिख लेते हैं यहाँ पे हमारा जो शॉर्ट फॉर्म है ठीक है, ये साइन का हो गया, ये कॉस का हो गया, ये टैन का हो गया। ठीक है, तो अगर हम sine two into sine y है, साइन वाई का वैल्यू क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर बाई हाइपोटेन्यूज। अब यहाँ पे परपेंडिकुलर नाइन है, हाइपोटेन्यूज फिफ्टीन है, तो ये हो जाएगा nine by fifteen minus cos y. Cos y का क्या होता है, बेस बाई हाइपोटेन्यूज, तो बेस यहाँ पे हो गया ट्वेल्व और हाइपोटेन्यूज फिफ्टीन। ठीक है, सॉल्व कर लेते हैं इसको। ये हो जाएगा टू नाइन जा एटीन बाई फिफ्टीन माइनस, और ये हो जाएगा ट्वेल्व बाई फिफ्टीन। क्लियर, यहाँ हम माइनस कर लेंगे इसको, तो एटीन में से ट्वेल्व माइनस होगा, बचेगा सिक्स बाई फिफ्टीन। थ्री से इसको कट कर लेते हैं, थ्री टू जा और थ्री फाइव सा, दैट मीन्स यहाँ से आ गया इसका आंसर टू बाई फाइव। ठीक है, पहला पार्ट आ गया। सेकेंड पार्ट देखते हैं, ये इसका आंसर हो गया। ठीक है, सेकेंड पार्ट पे आते हैं। सेकेंड पार्ट क्वेश्चन है two sine x minus cos x, value रख लेते हैं टू, ये हो जाएगा टू इंटू साइन एक्स। अब की बार हमें एंगल रखना है x, that means triangle A B C रखना है। ठीक है, अब साइन एक्स की बात कर रहा, ये हमारा आ गया था कितना ट्वेंटी, क्लियर। ठीक है, ये ट्वेंटी आ गया है। अब एक चीज़ देखो कि यहाँ पे हम कर सकते हैं साइन का ये एंगल नाइन्टी डिग्री बना है, दैट मीन्स ये हमारा हाइपोटेन्यूज हो गया। ठीक है, और ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। देखो एंगल इस पे बन रहा है, दैट मीन्स कि ये एंगल बना रहा तो हाइपोटेन्यूज और बेस के साथ में बनाएगा, तो यहाँ पे परपेंडिकुलर हमारा क्या हो जाएगा फिफ्टीन। ठीक है, तो पहले साइन एक्स का वैल्यू रखेंगे, perpendicular by hypotenuse, that means fifteen by twenty five, fifteen by twenty five minus cos x. अब कॉस का क्या होता है, base by hypotenuse, that means twenty by twenty five. ठीक है, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव, मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये हो जाएगा फिफ्टीन टू जा thirty by twenty five minus twenty by twenty five. ठीक है, यहाँ से माइनस करेंगे तो ये हो जाएगा टेन बाई ट्वेंटी फाइव, फाइव से डिवाइड कर देते, फाइव टू जा और फाइव फाइव जा, आंसर इसका कितना आ गया टू बाई फाइव, यही आंसर हो जाएगा सेकेंड पार्ट का। क्लियर, तो ये सेकेंड पार्ट का आंसर हो गया टू बाई फाइव। आते हैं थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन की बात करें तो one minus sine x, one minus sine x plus cos y. Clear. अब वैल्यू रख देते हैं, साइन एक्स का वैल्यू हमने कितना निकाला, फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ हो जाएगा ये one minus fifteen by twenty five, और कॉस वाई का वैल्यू कितना है, ट्वेल्व बाई फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा plus twelve by fifteen. Clear. अब हमें सबसे पहले करना क्या है, बेस सेम करना है सभी का। यहाँ पे ट्वेंटी फाइव करना है तो हम क्या करेंगे, इसको ट्वेंटी फाइव बाई ट्वेंटी फाइव कर लेंगे, माइनस ये फिफ्टीन बाई ट्वेंटी फाइव है, ठीक है, सॉरी ट्वेंटी फाइव नहीं कर सकते क्योंकि ये फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव ये हमारा ट्वेंटी फाइव नहीं होगा, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके बेस को इक्वल अलग तरीके से करते हैं, ठीक है, या फिर चाहें इसको तो और स्मॉल भी कर लें, ठीक है, स्मॉल कर लेते हैं। इसको स्मॉल करेंगे तो ये हो जाएगा फाइव थ्री ज़ा फाइव फाइव ज़ा, ठीक है। इसको थ्री से करेंगे फोर टाइम्स, इसको थ्री से करेंगे फाइव टाइम्स, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास आ गया one minus three by five plus four by five. ये एक तरीका है कि हम इसको स्मॉल कर लें, कैलकुलेशन ईजी हो जाएगा, ठीक है। अब इसका बेस सेम करना, दैट मीन्स ये हो जाएगा five by five minus three by five plus four by five. Base सबका इक्वल हो गया है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको कंबाइन कर सकते हैं, तो ये हो जाएगा five minus three plus four by five, ठीक है। अब ये हो जाएगा हम लोगों का फाइव में से थ्री माइनस कर दें तो ये हो जाएगा पहले टू और आगे फोर ऐड कर लेंगे तो सिक्स, ठीक है। ये हो गया six by five, clear. तो सिक्स बाई फाइव यही हम लोगों का आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हो गया इसका। आते हैं फोर्थ, फोर्थ पार्ट देखते हैं इसका। फोर्थ पार्ट क्वेश्चन क्या है, two cos x minus three sine y plus four tan x, ठीक है। वैल्यू रखते हैं, कॉस एक्स का वैल्यू कितना निकाल लिए हम लोग, ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा two into twenty by twenty five minus sine y का वैल्यू क्या है, नाइन बाई फिफ्टीन, तो ये हो जाएगा three into nine by fifteen plus, अब टेन एक्स हमको निकालना है, टेन एक्स दैट मीन्स कि टेन का वैल्यू हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय बेस। अब बड़े वाले ट्रायंगल में आ जाते हैं, परपेंडिकुलर इसका क्या हो जाएगा, फिफ्टीन और बेस क्या हो जाएगा ट्वेंटी, तो यहाँ हम कर सकते हैं four into fifteen by twenty. Clear. अब मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ये हो जाएगा forty by twenty five, clear, minus nine three ज़ा twenty seven by fifteen plus sixty by twenty, ठीक है। अब हम यहाँ पे कर क्या सकते हैं, इसको स्मॉल कर लें, ये फाइव से इसको स्मॉल करेंगे तो ये हो जाएगा हम लोगों का फाइव एट जा फाइव फाइव जा, इसको थ्री से करते हैं तो ये हो जाएगा थ्री नाइन जा और ये हो जाएगा थ्री फाइव जा। इसको कर लेते हैं फोर से, ठीक है, क्योंकि बेस हमें इक्वल करना है तो फोर से करेंगे ये फाइव टाइम्स हो जाएगा, इसको फोर से करेंगे तो ये फिफ्टीन हो जाएगा, ठीक है। वैल्यू हमारे पास सभी का बेस इक्वल हो गया, कंबाइन कर सकते हैं, ये हो जाएगा eight minus nine plus fifteen by five. Clear. आगे सॉल्व कर लेते हैं इसको, ये हो जाएगा एट में से नाइन माइनस करेंगे तो यहाँ वन बचेगा और one minus one plus fifteen that means fourteen by five. यही हम लोगों का ये आंसर हो जाएगा फोर्टीन बाई फाइव, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर्थ का ए पार्ट कंप्लीट हो गया। चलते हैं बी पार्ट का सॉल्व करते हैं, जिसको नोट करना वो नोट कर सकता है इसको। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का बी पार्ट कह रहा है if the figure given below triangle A B C is right angled at B. जो ट्रायंगल ये ए बी सी बना है वो बी पे राइट एंगल है, clear. If A B is equal to Y unit means कि इसका जो बेस ए बी गिवन है ये वाई यूनिट है। B C is equal to three unit, B C side that means perpendicular three unit है, and A C five centi five unit, तो ए सी जो हमारा हाइपोटेन्यूज है वो फाइव यूनिट है, clear. Find sine x and second part Y का वैल्यू फाइंड करना है, ठीक है। तो सबसे पहले in triangle, in triangle A B C by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, ठीक है। अब पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे इसमें हम लोग, तो ये हो जाएगा A C square is equal to A B square plus B C square, clear. A C square that means five square, A B हमको वाई गिवन है तो वाई स्क्वायर कर लेंगे, प्लस बी सी थ्री है थ्री स्क्वायर, ये हो जाएगा twenty five is equal to Y square plus nine. यहाँ से वाई स्क्वायर अगर हम फाइंड करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन, यहाँ से वाई इज इक्वल टू हो जाएगा ट्वेंटी फाइव में से नाइन माइनस करेंगे सिक्सटीन, रूट ऑफ सिक्सटीन, ठीक है। तो y का वैल्यू कितना आ गया फोर यूनिट, क्लियर। यहाँ से हम कह सकते हैं y का वैल्यू आ गया फोर यूनिट, ठीक है। तो सेकेंड पार्ट तो कंप्लीट हो गया क्वेश्चन का कि y is equal to फोर यूनिट। ठीक है, अब आते हैं हम लोग फर्स्ट पार्ट पे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, साइन एक्स हमें बताना है फर्स्ट पार्ट, ये इसका सेकंड पार्ट था। साइन एक्स का वैल्यू बताना है। ठीक है, अब साइन एक्स साइन का वैल्यू रेशियो क्या होता है, perpendicular by hypotenuse. That means कि यहाँ से हम कह सकते हैं परपेंडिकुलर है हमारे पास थ्री और हाइपोटेन्यूज कितना है फाइव। क्लियर, तो इस तरह से थ्री बाई फाइव हो गया हमारा साइन एक्स का वैल्यू। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ का भी कंप्लीट हो गया है। अब चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं। In right angle triangle it is given that angle A is an acute angle. एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें एंगल ए दिया गया है कि वो अक्यूट एंगल है। ठीक है, and that tan A is equal to five by twelve और टेन ए का रेशियो दे दिया गया क्वेश्चन में five by twelve. Find the values of first part cos A का वैल्यू बताना है and second cosec A minus cot A का वैल्यू बताना है। सबसे पहले अगर हम डायग्राम बना लें, ठीक है, अब क्वेश्चन में कह रहा है कि जो एंगल ए है वो अक्यूट एंगल है। ठीक है, इसको हम एक्यूट एंगल लेट कर ले रहे हैं, ये बी हो जाएगा और ये सी हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन में टेन ए का वैल्यू दे रखा है, tan A is equal to five by twelve. हमें पता है कि टेन ए का रेशियो क्या होता है, perpendicular by base. That means हम कह सकते हैं ये हो गया परपेंडिकुलर बाय बेस, मीन्स कि फाइव हमारा यहाँ पे परपेंडिकुलर हो जाएगा और ट्वेल्व बेस हो जाएगा। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, पहले पाइथागोरस थ्योरम से हाइपोटेन्यूज फाइंड करते हैं। In triangle A B C by Pythagoras theorem, Pythagoras theorem क्या हो जाएगा, A C square is equal to A B square plus B C square. ठीक है, ए सी हमको फाइंड करना है, as it is A C पड़ा रहने देंगे, A B twelve square plus B C five square. ठीक है, तो ये हो जाएगा A C square is equal to twelve का square one forty four plus five का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव। यहाँ से A C is equal to add कर लेंगे तो ये हो जाएगा one sixty nine square root of one sixty nine. That means A C का वैल्यू कितना आ जाएगा, थर्टीन सेंटीमीटर या थर्टीन यूनिट। क्लियर, ए सी हमारा आ गया यहाँ से थर्टीन यूनिट। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन पे। पहला पार्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कॉस ए का वैल्यू बताना है। कॉस ए मीन्स कि बेस बाई हाइपोटेन्यूज, तो बेस हमारा ट्वेल्व है, हाइपोटेन्यूज थर्टीन है, इसका हो जाएगा ट्वेल्व बाई थर्टीन पहले पार्ट का आंसर। और सेकंड पार्ट हमारा क्या है, cosec A minus cot A. Clear. अब कॉसेक का रेशियो क्या होता है, hypotenuse by perpendicular, that means hypotenuse by perpendicular, तो ये हो जाएगा थर्टीन बाई फाइव, ठीक है, माइनस कॉट का क्या होता है, बेस बाई परपेंडिकुलर, तो बेस है हमारा ट्वेल्व बाई फाइव, ठीक है, माइनस कर लेते हैं, बेस इक्वल है तो ये हो जाएगा thirteen minus twelve by five, ठीक है, यहाँ से माइनस कर लेंगे तो वन बाई फाइव बचेगा, यही इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फाइव भी हम लोगों का कंप्लीट हो गया है। इस क्लास में यहीं तक रखते हैं। अगर आप लोगों को कंटेंट अच्छा लग रहा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बाकी जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखते हैं। Thank you.